हेलो अबरिबन, वेलकम बैक टो अपर चैनल जी टी फिल्म, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, मोस्ट टलेंटिट एक्टरस महक चाहल की लाइफ स्टाइल एं लाइफ स्टोरी के बारे में, और जानेंगे इन से जुड़ी कुछ खास बातों को, तो आप इस प्रीत कौर चाहल, और निकनेम है प्रीती एन महक, और प्रॉपेशन से एक एक्टरस एन मॉडल है, इनका जनम एक फरवरी 1977, ओसलो नोर्वे में हुआ था, और 2021 के साब से आज इनकी इस 42 एर हो चुकी है, और इनका होम टाउन मुमई महाराश इंडिया है, अब इनकी एजुकेशन के बारे में देख लेते हैं, तो इन्होंने अपनी स्कुल की पढ़ाई, नोर्वेगन मीडियम स्कुल नोर्वे से की, और साथ ही साथ इन्होंने अपने सेकिंड स्कुल की पढ़ाई, किसोर नमित एक्टिंग स्कुल मुमई से की, एजुकेशन क्वालिफिके नीथो मूवी से जो सन 2002 में आई थी और इसके साथ साथ इन्होंने बॉलिवूर्ट फिल्म में डेब्यू किया नई परोशन मूवी से जिसमें इन्होंने लीड रॉल पिले किया ये मूवी 2003 में आई थी और इसके साथ साथ इन्होंने काफी सारी फिल्मों में नंबर आइटम भी किये हैं इनका फर्स्ट नंबर आइटम मूवी चमेली में था जो सन 24 में आई थी और इसके साथ साथ इन्होंने पंजावी फिल्म में भी काम किया है इनकी फर्स्ट डेवी पंजावी फिल्म का नाम था दिल अपना पंजावी जो 26 में आई थी और इन्होंने टीवी में डेब्यू किया था सौनी टीवी की मोस्ट एपिक सो सी आई डी से जो सन दोजान नौ में आये था और ये मोस्ट कॉंटरवल सी सो बिग वाउस सीजन फाइब का भी हिस्सा रह चुकी है ये फर्स्ट रन अप भी रह चुकी है और अब ये फियर फेक्टर खत्रों के खिलाडी सीजन 11 में भी हैं तो हमको कॉमेंट करके बताना कि ये आपको कैसी लगती हैं और इस बारी सीजन 11 का बिनर कौन बनेगा और अब इनकी फैमली से मिल लेते हैं तो इनकी फैमली में इनके फादर मदर के साथ साथ एक इनकी सिस्टर और एक इनका ब्रॉदर भी है इनकी सिस् इनके एक्स बॉइफरेंड का नाम दानिस खान था और इनके फ्योंसे का नाम अस्मीत पटेल है जो प्रॉफिशन से एक एक्टर है अब इनकी होबी के बारे में देख लेते हैं तो इनको डांसिंग, मॉडलिंग एंड डिजाइनिंग करना काफी पसंद है अब इनकी फेवर फूड है इसपाइसी इंडियन फूड फेवरिट एक्टर है सलमान खान अब इनके हाउस के बारे में देख लेते हैं यह रहती कहां पर है तो यह अपनी फैमिली के साथ मुंबई महारेश इंडिया में रहती है अब इनके कार क्लेक्शन देख लेते हैं तो इनके पास फस् वीडियो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like and share करना और हमको comment करके बताना कि यह वीडियो आपको कैसी लगी thanks for watching